नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल अद्भुत ज्ञान गंगोत्री में। दोस्तों, आज की कहानी में हम जानेंगे कि वह कौन सी तीन लक्षणों वाली औरत होती हैं जिसे मनुष्य को भूलकर भी धोखा नहीं देनी चाहिए, और जो इन तीन लक्षण वाली औरत को धोखा देता है उसे अपने जीवन में बहुत पछताना पड़ता है। दोस्तों, इन तीन लक्षण वाली स्त्री के अंदर बहुत सारे गुण होते हैं और यह जिस घर में रहती है उस घर में कभी दरिद्रता गरीबी नहीं आती, कभी पैसों की तंगी नहीं रहती है। वह घर हमेशा सुख समृद्धि से भरा रहता है और उस घर में माँ लक्ष्मी सदा निवास करती हैं। दोस्तों, आपसे अनुरोध है कि इस कहानी को पूरा अवश्य सुनें, क्योंकि आधा अधूरा ज्ञान जीवन में विपत्ति का कारण बनता है, इसलिए वीडियो के लास्ट तक जरूर देखें। दोस्तों, मैं माँ लक्ष्मी से हाथ जोड़कर प्रार्थना करता हूँ कि हे माँ लक्ष्मी, जो भी श्रोतागण इस कहानी को पूरा सुनते हैं उनकी सभी मनोकामना पूर्ण करें और उनके ऊपर आने वाले कष्टों को दूर करके उनके घर में धन धान्य से सुख समृद्धि से परिपूर्ण करें। दोस्तों, वह कौन सी तीन लक्षण वाली औरतें होती हैं, इस कहानी के माध्यम से आप भी जान पाएंगे। दोस्तों, कहानी शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है। यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, क्योंकि आपका सब्सक्राइब ही हमें मोटिवेट करता है। तो चलिए ज़्यादा समय न लेते हुए कहानी को शुरू करते हैं। एक बार की बात है, भगवान श्री कृष्ण की पत्नी सत्यभामा भगवान श्री कृष्ण के पास आती हैं और कहती हैं, हे प्रभु, आज मेरा मन बहुत ही अशांत है, कृपया आप मुझे कोई ऐसी कहानी सुनाइए जो पृथ्वी लोक पर समस्त प्राणी के हित में हो। तब भगवान श्री कृष्ण कथा सुनाते हुए कहते हैं, हे देवी, बहुत समय पहले प्राचीन काल में अत्यंत ही सुंदर राज्य था। राज्य में एक गांव था। गांव के बाहरी इलाके में एक पुरानी हवेली थी जिसको रंग बिरंगे फूलों से सजाया गया था। उस हवेली में एक भव्य शादी की धूम मची हुई थी। हवेली के मुख्य आंगन में संगीत और मेहमानों का हंसना खेलना सब कुछ सामान्य लग रहा था, लेकिन इस खुशी के पल के पीछे छिपी एक जटिल कहानी। यह कहानी थी सुमन की, क्योंकि अभी अभी नई दुल्हन के रूप में उसके ससुराल में स्वागत किया जा रहा था। सुमन की आंखों में असंतोष की चमक थी और उसके चेहरे पर झूठी मुस्कान थी। इस शादी में हर कोई खुश था, लेकिन सुमन के मन में उथल पुथल मची हुई थी। इतने बड़े खुशी के माहौल में भी उसके चित्त के असंतोषजनक स्थिति ने उसके ससुराल के वातावरण से दूर कर दिया था।
सुमन का स्वभाव हमेशा ही अस्थिर और चंचल था। वह विवाह से पहले उसकी ज़िंदगी एक रंगीन सपनों जैसी थी, जिसमें उसने खुद को हर सीमा पार करते हुए पाया। शादी से पहले सुमन की कई लोगों के साथ दोस्ती थी। सुमन की यह दोस्ती जो समाज के मानक से बाहर थे। सुमन शादी के बाद भी अपने नए घर में ठीक ढंग से ढलने में नाकाम रही। सास ससुर और पति सभी ने उसे पूर्ण स्नेह और सम्मान के साथ स्वीकार किया, लेकिन सुमन की स्वार्थी प्रवृत्तियां उनके प्रति केवल दिखावा मात्र ही थी। गृहस्थी के मामूली कामों में भी उसकी लापरवाही ने घर के अन्य सदस्यों के साथ लड़ाई झगड़ा बढ़ा दी थी। की आदतें घर के माहौल को गंदा करने लगी थी। घर में कोई भी बात उसकी चिढ़ और नफरत का कारण बन जाती। ससुराल की छोटी छोटी बातों पर बेतुकी प्रतिक्रियाएं देना शुरू कर दिया था। एक दिन जब घर में एक भिखारी आया, तब उसे दान देने के बजाय सुमन ने भिखारी को भगा दिया, जिसकी वजह से घर में एक नया विवाद पैदा हो गया। सुमन का पति रुपेश बड़ी निराशा से सुमन से पूछा, तुम्हारे लिए यह सब कर देना इतना कठिन क्यों है? सुमन ने जवाब देते हुए कहा, मेरे पास वक्त नहीं है। सुमन की यह बात रुपेश की समझ से बाहर था कि उसकी पत्नी का व्यवहार क्यों बदल गया था। हर बात पर सुमन की अस्वीकृति घर में कलह को जन्म देने का कारण बन गया था। सुमन का मानसिक द्वार हमेशा बाहर की ओर खुला रहता था। उसकी आदतें और रिश्ते जो कि विवाह से पहले के थे, अब भी उसके जीवन का हिस्सा बने हुए थे अब भी उसके जीवन का हिस्सा बना हुआ था। पति के बाहर जाने पर सुमन ने अपनी पुरानी आदतों को फिर से अपनाया। एक दिन जब रुपेश घर पर नहीं था, तब सुमन ने रात में अपने पुराने मित्र को बुलाया। मित्र के साथ समय बिताते हुए को अपनी परवाह और समझ की याद आई। हालांकि इस तरह के रिश्ते उसके नए जीवन के लिए बिल्कुल ठीक नहीं थे, लेकिन फिर भी वह यही करना चाहती थी। दोस्तों, ऐसी स्त्रियां जिस घर में होती हैं वह घर नरक बन जाता है और वह स्त्री किसी डायन से कम नहीं होती हैं। ऐसी स्त्रियों से जितना कोई परिवार बच के रहे, बच के रहना ही ठीक होता है। आगे भगवान श्री कृष्ण सत्यभामा से कहते हैं, हे देवी, वहीं दूसरी तरफ इसी राज्य में एक गांव और था। पहाड़ियों में बसा यह एक छोटा सा गांव स्वर्ग जैसा सौंदर्य अपने आप में लपेटे हुए था। लोग अपनी अपनी ज़िंदगी में व्यस्त थे, लेकिन उनके बीच एक अद्वितीय महिला की कथा हर दिल में गहराई से बैठती थी। यह कहानी एक ऐसी स्त्री की है जो धैर्य, निस्वार्थ और पतिव्रता धर्म की प्रतीक थी। उसकी कहानी केवल एक जीवन की कथा नहीं थी, बल्कि यह सभी के लिए प्रेरणा का स्रोत बन गई थी। गांव की एक छोटी सी झोपड़ी में सूरज की पहली किरणें धीरे धीरे उग रही थी। झोपड़ी के भीतर एक युवा स्त्री जिसका नाम शशिकला था, वह अपने रोजमर्रा के कामों में व्यस्त थी। शशिकला की मुस्कान और उसकी आंखों में गहराई छिपी हुई थी।
धैर्य उसकी पहचान था। शशिकला का विवाह दो साल पहले गांव के एक युवक रामकृपाल से हुआ था। रामकृपाल एक साधारण किसान था, लेकिन उसकी मेहनत और ईमानदारी के कारण वह सभी को प्रिय था। शशिकला ने विवाह के बाद अपने सारे सपने और इच्छाएं त्याग दी थी ताकि वह अपने पति और अपने परिवार की सेवा कर सके। के नेह और निस्वार्थ भाव को देखकर लोग अक्सर आश्चर्यचकित हो जाते थे। हर दिन वह अपने पति की बातों को ध्यानपूर्वक सुनती और उनकी इच्छाओं का सम्मान करती। वह जानती थी कि एक पति की खुशहाली में ही पूरे परिवार की खुशहाली छिपी होती है। एक दिन गांव में एक बड़ी समस्या खड़ी हो गई। उस गांव में सूखा पड़ा था और फसलें सूखने लगी थी। रामकृपाल और अन्य किसान इस संकट से निपटने के लिए कई उपाय कर रहे थे। शशिकला ने अपने घर के सारे अनाज को गांव के अन्य लोगों के साथ बांटने का निर्णय लिया। वह जानती थी कि इस कठिन समय में सभी को एक दूसरे की मदद की आवश्यकता है। शशिकला शशिकला की इस दानशीलता ने सभी को प्रभावित किया। गांव वाले उसकी अच्छाइयों की प्रशंसा करने लगे और उसकी बातों में एक नई उम्मीद जगी। उसके पति ने भी उसकी निस्वार्थ और समर्पण को सराहा। शशिकला की पतिव्रता धर्म ने उसकी पहचान को और मजबूत किया। विवाह के बाद उसने अपने तन और मन को केवल अपने पति के लिए समर्पित कर दिया था। उसकी निष्ठा और सम्मान ने उसे अन्य स्त्रियों से अलग बना दिया था। गांव में एक दिन एक नए व्यापारी का आगमन हुआ। व्यापारी ने शशिकला से उसके पति के बारे में पूछा और यह जानकर हैरान रह गया कि शशिकला ने अपने पति के अलावा किसी और पराये पुरुष के बारे में कभी भी मन में गलत विचार नहीं लाती। व्यापारी ने शशिकला की पतिव्रता की सराहना की और उसे एक अद्वितीय स्त्री के रूप में प्रस्तुत किया। एक दिन गांव में एक बड़ा तूफान आया। कई घरों की छतें उड़ गई और फसलें बर्बाद हो गई। शशिकला के घर की स्थिति भी बहुत खराब हो गई, लेकिन शशिकला ने अपने धैर्य को बनाए रखा। उसने अपने परिवार को सांत्वना दी और कठिन परिस्थितियों का सामना करने के लिए हर संभव प्रयास किया। शशिकला ने अपने पति के साथ मिलकर समस्याओं का समाधान निकाला। उन्होंने अन्य गांव वालों की भी मदद की और एकजुटता से संकट का सामना किया। शशिकला के समर्पण और धैर्य ने न केवल उसके परिवार को सुरक्षित रखा बल्कि पूरे गांव को भी प्रेरित किया। समय बीतता गया और गांव के लोगों के द्वारा शशिकला के गुणों की kahaniyan हर ओर फैलने लगी। शशिकला के निस्वार्थ धैर्य और पतिव्रता धर्म ने उसे एक आदर्श बनाकर प्रस्तुत किया। शशिकला और रामकृपाल की शादी के दस वर्षों के बाद उसका परिवार सुखी और संपन्न था। शशिकला के समर्पण और त्याग ने उनके जीवन को खुशहाल बना दिया था।
शशिकला की कहानी ने सभी को यह समझाया कि एक स्त्री की पतिव्रता, निस्वार्थ और पतिव्रता धर्म को कभी हल्के में नहीं लेना चाहिए। जो स्त्री अपने पति के लिए हर चीज़ को समर्पित कर देती है, उसे धोखा देना केवल उसके और खुद के जीवन को ही नहीं बल्कि पूरे परिवार को नुकसान पहुंचाता है। शशिकला की कहानी ने यह सिद्ध कर दिया कि सच्ची प्रेम और समर्पण का सम्मान करना कितना महत्वपूर्ण है। उसके गुणों और परिश्रम ने यह दर्शाया कि एक आदर्श पतिव्रता स्त्री किसी भी घर में अमूल्य धन होती हैं। उसकी पतिव्रता और निस्वार्थ के कारण उसका परिवार हर संकट का सामना कर सकता है और इसी वजह से कभी भी गरीबी का सामना नहीं करता। शशिकला की कहानी एक प्रेरणा है कि हर स्त्री की कद्र की जानी चाहिए और उसके प्रति धोखा देने की सोच भी नहीं आनी चाहिए। एक स्त्री जो प्रेम और समर्पण की प्रतीक होती है, उसे सम्मान और स्नेह मिलना चाहिए ताकि उसकी भव्यता और मूल्य का एहसास हर व्यक्ति कर सके। दोस्तों, आगे भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, हे देवी, मनुष्य को इस तीन शुभ लक्षणों वाली स्त्री को कभी धोखा नहीं देनी चाहिए और ना ही उनके साथ कभी विश्वासघात करना चाहिए। यह सुनकर सत्यभामा कहती हैं, हे प्रभु, वे तीन भाग्यशाली स्त्री कौन सी हैं जिनके साथ कभी भी मनुष्य को धोखा नहीं देना चाहिए? दोस्तों, आगे भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, हे देवी, जो स्त्री धैर्यवान होती हैं वे स्त्रियां अत्यंत भाग्यशाली होती हैं। धैर्यवान स्त्री अपने पति की हर संकट परिस्थिति में साथ देती हैं, अपने पति एवं परिवार को हर परिस्थितियों से लड़ने की साहस देती हैं और साथ ही धैर्य रखते हुए ऐसी स्त्रियां उस मुश्किल समय को पार कर लेती हैं। जो भी मनुष्य इस प्रकार के गुणों वाली स्त्री से विवाह करता है वह पुरुष बहुत भाग्यशाली होता है। दूसरे नंबर पर वह स्त्रियां हैं जो निस्वार्थ भाव से अपने पति की बात मानती हैं और क्षमाशील, दानशील, बुद्धिमान, दयावान और अपने कर्तव्यों का पालन पूर्ण निष्ठा से करती हैं। ऐसी स्त्रियां स्वयं माता लक्ष्मी का स्वरूप होती हैं। जिस घर में इस प्रकार की स्त्रियां रहती हैं उस घर में कभी भी गरीबी नहीं आती। मनुष्य को इस प्रकार की स्त्री से सदैव प्रेम करना चाहिए, क्योंकि वह चाहती हैं कि आप स्वस्थ रहें और आपको जीवन में कोई तकलीफ ना हो। आगे भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, हे देवी, तीसरे नंबर पर वह स्त्रियां आती हैं जो पतिव्रता धर्म का पालन करती हैं। ऐसी स्त्रियां अत्यंत पवित्र होती हैं। ऐसी स्त्रियां अपने पति के अलावा किसी पराये पुरुष के बारे में कभी मन में गलत विचार नहीं लाती। विवाह के बाद जो स्त्री अपने तन मन को केवल पति पर ही समर्पित कर दे, ऐसी गुणवान और भाग्यशाली स्त्री को कभी धोखा नहीं देना चाहिए। और फिर जो ऐसी गुणवान स्त्री को धोखा देता है उसे नरक की कठिन से कठिन यातनाएं भोगनी पड़ती हैं और उसे चौरासी लाख योनियों में कीड़ों मकोड़ों के जीवन यापन करना पड़ता है।
दोस्तों, आशा करता हूं कि यह कहानी आपको पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक करें और कमेंट में जय माँ लक्ष्मी अवश्य लिखें, ताकि माँ लक्ष्मी आपकी हर मनोकामना को पूरी करें। और साथ ही साथ इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। फिर मिलते हैं एक नई कहानी के साथ अगली वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, हमेशा खुश रहें। हमारे साथ वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए धन्यवाद।